गाइस अभी अभी क्या है कि गवर्नमेंट की तरफ से एक अपडेट आया है जिसमें कि बताया जा रहा है कि जिनकी भी शादी 22 नवंबर 2007 के पश्चात हुआ है, यानी कि 22 नवंबर 2007 के बाद जिनकी भी शादी हुआ है उन्हें यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये अनुदान राशि दी जाएगी। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि कैसे यहाँ पर आपको आवेदन करना है और कैसे यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट में पैसे आएंगे, तमाम सारी इन्फॉर्मेशन बताएंगे, यानी कि आवेदन करने से लेकर के बैंक अकाउंट में पैसा आने तक की सारी इन्फॉर्मेशन बताएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और साथ ही वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देंगे। यदि आपको लगता है कि जिनकी भी शादी ये बाईस नवंबर दो हज़ार सात के पश्चात हुआ है उन्हें तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाइएगा ताकि उन्हें भी इस सम के बारे में पता चल सके और साथ ही वो भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि कन्या मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के तहत यहाँ पर पैसा दिया जाएगा, कितना पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तमाम सारी इन्फॉर्मेशन बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि एक इन्फॉर्मेशन को जारी किया गया है जिसमें कि सारी इन्फॉर्मेशन बताया गया है। इस इन्फॉर्मेशन में आप देखेंगे तो सारी इन्फॉर्मेशन बताया गया है। सबसे पहले आप ऊपर में देखेंगे लिखा गया समाज कल्याण विभाग, यानी कि समाज कल्याण विभाग लिखा गया है। उसके नीचे यहाँ पे आप देखेंगे आवश्यक सूचना करके यहाँ पे ये लिखा गया है कि मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना का लाभ ग्रामीण शहरी क्षेत्र दोनों के लिए, यानी कि ग्रामीण लोगों के लिए भी है और शहरी लोगों के लिए भी है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे ये लिखा गया कि योजना का लक्ष्य समूह पात्रता, यानी कि इसमें यह बताया गया है कि आखिर इस योजना का लाभ लेने के लिए आपके पास क्या योग्यता होना चाहिए, यहाँ पर वो बताया गया है। सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे लिखा गया कि कन्या का माता-पिता बिहार के मूल निवासी होना चाहिए, यानी कि आपके माता-पिता यहाँ पर बिहार के मूल निवासी होंगे तभी यहाँ पर आप इस योजना का लाभ ले पाएंगे। उसके बाद नीचे में यहाँ पर ये लिखा गया कि विवाह 22 नवंबर 2007 के पश्चात संपन्न हो हुआ हो, यानी कि संपन्न कब होना चाहिए आपका विवाह, 22 नवंबर 2007 के बाद अगर आपका विवाह हुआ है तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तीसरा आप देखेंगे तो इसमें यह लिखा गया है कि विवाह के समय वधू की वधू की उम्र 18 वर्ष और वर की उम्र यहाँ पर 21 वर्ष होना चाहिए, यानी कि इसमें यह लिखा गया है कि लड़की की उम्र यहाँ पे 18 वर्ष और लड़के की उम्र यहाँ पर आपका 21 वर्ष होना चाहिए। कब? जब आपका विवाह हुआ हो। अभी आपका उम्र ज़्यादा होगा लेकिन जिस समय आपका विवाह हुआ होगा उस समय यहाँ पर आपका मतलब कि लड़की की उम्र यहाँ पे 18 वर्ष होना चाहिए और यहाँ पे लड़के की उम्र 21 वर्ष होना चाहिए, तभी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको एक मतलब कि प्रूफ के तौर पे एक प्रमाण पत्र बनवाना होता है, वो कैसे बनवाना होता है हम आपको आगे बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे लिखा गया कि पुनर्विवाह ये सब जो होता है वो मामला नहीं होना चाहिए, विधवा नहीं होना चाहिए, ये सब यहाँ पे लिखा गया। उसके नीचे में यहाँ पे ये देखेंगे लिखा गया कि विवाह का विधिक निबंधन कराया गया हो, यानी कि इसको कैसे करवाना है वो हम आपको बताएंगे। जिसमें विवाह होता है एक यहाँ पे आपको विधिवत निबंधन करवाना होता है, वो कैसे करवाना है हम आपको आगे बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ लिखा गया कि दहेज लेने की घोषणा पत्र, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको आगे बताएंगे कि कैसे यहाँ पर आपको दहेज नहीं ले रहे हैं, इसके आप घोषणा पत्र कैसे बनवा सकते हैं, हम आपको आगे बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है गौर कीजिएगा, यहाँ पे लिखा गया है कि योजना के अंतर्गत अनुदान राशि, यानी कि यहाँ पे आपको कितना पैसा दिया जाएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर आपको अनुदान राशि दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आवेदन की प्रक्रिया बताया गया है, जहाँ पे आप बताया गया है कि सबसे पहले यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट बताया गया है कि यहाँ पर आपको आय प्रमाण पत्र बनाना है। और आय प्रमाण पत्र में यह इस बात का आप ध्यान देंगे कि साठ हज़ार रुपये से कम का आय प्रमाण पत्र यहाँ पर आपको कहाँ से बनवाना है, अंचल पदाधिकारी से बनवाना है। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे में लिखा गया है कि अंचल पदाधिकारी द्वारा निर्मित आवास प्रमाण पत्र, यानी कि उसी को बोलते हैं निवास प्रमाण पत्र और उसी को बोलते हैं आवास प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर आपको निवास प्रमाण पत्र भी बनवाना है कि इससे ये प्रूफ होगा कि आप बिहार के मूल निवासी हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक और बताया गया कि विवाह निबंधन पत्र यहाँ पर आपको चाहिए, तो वो कैसे बनवाना है तो हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन उसके नीचे में यहाँ पर देख सकते हैं एक आवश्यक सूचना करके एक और चीज़ बताया गया है कि वैसे सभी आवेदक जिन्होंने आर टी पी एस पर अपना आवेदन किया है परंतु उन्हें अभी तक योजना का लाभ नहीं मिला है, तो उन सभी को सूचित किया जाता है कि वे संबंधित प्रखंड में जाकर के अपना आवेदन ई सुविधा पोर्टल पर अपलोड कराने हेतु वंचित कागजात, आधार कार्ड, बैंक खाता इस संबंधित कार्यपालक सहायिका को उपलब्ध कराएं। यानी कि इसमें ये बताया गया है कि जैसे कि आपने पहले से इसका आवेदन कर रखे हैं और आपको अभी तक इस योजना का लाभ नहीं मिला है, तो आप अपने जो होता है जिला में जो प्रखंड होता है वहाँ पे आप जा करके, यानी कि उसे हम लोग ब्लॉक बोलते हैं, वहाँ पर जा करके अपने जो ये आधार कार्ड और बैंक खाता वहाँ पर आप जा करके उपलब्ध उन्हें कराएं और वो लोग क्या करेंगे कि पोर्टल पर वो ऑनलाइन मतलब कि वहाँ पर अपडेट करा देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पैसा मिल जाएगा। तो गाइज अब ये बात करते हैं कि आप इसके लिए आवेदन कैसे करेंगे। तो गाइज आवेदन करने के लिए यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट को बनवाना है जो कि यहाँ पर आपको बताया था शुरुआत में। तो उसके लिए आपको सिंपल सा कुछ नहीं करना है, ये जो आप मेरा जो डिस्क्रिप्शन पेज होता है वो खोलना होता है। खोलने के लिए सिंपल सा आप देखिएगा एक मोर का ऑप्शन दिख रहा होगा, जहाँ पे आप वीडियो देख रहे हैं तो मोर का ऑप्शन दिखेगा। सिंपल सा आप उस पर क्लिक करेंगे तो मेरा डिस्क्रिप्शन खुलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक लिखा होगा, ब्लू कलर का लिंक होगा, सिंपल सा आप उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पेज खुल जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपका क्या है ना कि पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चार पेज का पेज है जिसे कि आपको सिंपल सा भर देना है। या फिर आप ब्लॉक में जाएंगे अपने ब्लॉक में तो वहाँ पर भी इस तरीके से जो ये पेज है वो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, वहाँ से भी ले सकते हैं। या फिर यहाँ से आप डाउनलोड करके और किसी भी फोटो स्टेट वाला जो होता है दुकान वहाँ पर आप जाकर के मतलब इसका प्रिंट निकलवा सकते हैं। इसमें जो भी इन्फॉर्मेशन बताया गया उसे यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद जहाँ जहाँ पर लिखा गया सिग्नेचर वगैरह कराने का वहाँ पर आप सिंपल सा सिग्नेचर वगैरह करा लेंगे। उसके बाद अपने जिला निबंधन कार्यालय जिसे हम लोग ब्लॉक बोलते हैं वहाँ पर आपको जाकर के आवेदन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको उस फॉर्म की जांच होगी, उसके बाद यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा। तो गाइज I hope कि ये सब बातें आपको समझ में आया होगा। मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।